नमस्ते विद्यार्ती मीत्रों, कैसे हो, अचे हो ना, हाँ, विशा हिंदी, आज अम बार्वी कक्षा का पाठ छ घर सिखेंगे, लेखक का नाम है बोलाबाई पटेल, डोक्टर बोलाबाई पटेल का परिचे पेले सुनेंगे, लोक्टर बोलाबाई पटेल गुजराती भासा के शाहित्यकारे, उसका जन्म मैसाना निकट सोजा गाउं में हुआ था, बनारस यूनी से हिंदी, संस्कूत और प्राचिन भाद्य संस्कूती के विशे में बीए की उपादी प्राप्त की थी, गुजरात यूनी में हिंदी व अगने एक अधियन आधी है, उनको अनिक पुरसकारो से सम्मानित किया गया है, गुजराती शाहित्य, सभाकी और से, रणित राम सुमरन जंदरक, हिंदी शाहित्य, सेवी सम्मान का, स्री स्वामी सचिदान सम्मान, भारस सरकार्ने पदमस्री से सम्मानित किया है, रस्तु प्रस्तुत निबन में लेखक शहर में स्थाई होने से गाउं के गर को बेच देने का विचार करते हैं। वह मिटी का गर उसके परिवार ने बड़ी मैनत से बनाया था। गर बेचने के पहले सब भाई एक बार इस घर में साथ रहने चाते हैं। लेखकी मां पूराने गटनाओं को याद करके रोने लगती हैं। अंत में घर न बेचने का निर्णे लेते हैं। घर केवल चार दिवार और छपर वाला ही नहीं लेकिन भावना का प्रतिक होता है। अब लेकक्सम केए चें। के घर, आपने बदाया जेकर मां रही हैं। अब एक कहवत चें के दुनिया नो छेड़ो घर, आपने जेकर नियांदर रही हैं। घमे को घर होई। नानु होई, मोटु होई, लिपेलु होई, पाकु होई, काचिव होई। चताइ पंड, आपणे आपने आपने बर ज्योँ वाहलू होई छे, एहुं बीजा कोईनों वाहलू होई नई, आपने नहीं आपने वह वहान दो बंगणों सरस्य गमे, पांड, जे भी आपना करने यांदे सांथी मडे, ये भी बीजे कैम मडे नहीं, येले के छे घर एक ख गाउं से सहर में स्थाई हुने के बाद लगबग बंदरायने वाले अपने छोटे से गाउं के पुस्ते नी गर को बेच देने का विचार आया जिस महले में हमारा कर है वहां के पूराने परोशी तो अब शहर में रढ़ने लगे थे अधिकतर लोगों ने तो अपने पूराने गर बेच भी दिये थे इसलिए साधी मृतियों जैसे अवसर पर किसी सामाजिक रिवाज के लिए या लंबी छुटियों में गाउं के इस घर में रहने जाते तो बड़ा बेटंगा लगता है नए पड़ोशी आ गए है और उनसे अभी नाता ही नहीं बंद पाया है वे हमें भी आंगत्युक ही मानते थे इसलिए उस घर को रखने का कोई आकर्शन नहीं था अवे लिखक्सों के जे के घाउं से शहर में स्थाई होने के खारान लिखा के जे पेला में नाना हाता तेरे घाम मा रेता हाता पर हवे अमें नुक्री धंदो काम धंदो करिये जे इले में शहर में बदार रहवा चालिया गया है कुस तहीनी जुनू कूरान के जे आमारो जे बापदादानू मकान हातू इने वेच्वानों में निर उने करे ओके जे शेरी मां में रेता था ते आना पाड़ोसी जे जुना पाड़ोसी होई ए पन सहर मा रेवा चालिया गए ले मोटे भागे बदा है पोता ना जुना अगरे मेची दीदा अख खाली गाम मां क्यारे आवानु रेत कि कोई ना लगन होई कि कोई व्रुत्यू पाम होई ए वकाऍसा तो पाड़ोसी में रेवा के काड़ोस बेड़ोसी मोटे वकाड़ोसी जा आवखो फऴ। मंदरेने के कारण पूराना गर और जरजड़ित होता जा रहा था चोमासे में अधिक बरसात पढ़ने पर टिन के छपर से भी पानी अंदर आता था जिससे घर की एक मुख्य दिवार में दराप पड़ गई थी खुले दाला एवं आंगण में कूड़े के डेर लग जाते इसलिए बुढ़ियमा की अनुमती लेकर बेच दिने का विचार पका कर लिया योग्य ग्राहक मिले तो एक गाउं में रढ़ने वाले वियवार कुषर मित्र से बेचने की शिफारिस करके हम शहर चले आए फिर एक दिन ओफर आया भी सई ओफर ठीक था और करने वाला व्यक्ति अच्छा और भरशे मन था इसलिए अब देर करने का करने या आनाकानी करने का प्रश्ण नहीं नहीं था अवे लेखा के छे कि घणा समय सुदी घर बंद था एक तो घर जुनों एले बंदरे एले साव जर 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 जी उथाई गुत्तू कि मांड मांने इमां रेवाए एमां आपड़े रेवं हुए प्रश्ण नाकी खर्चों करवो पड़े सगर उड्वाल पड़े तो इमारे सक३वाए चुमास उङए तो छो मासाने कारणे ये पत्रा राखेला हाता ये पत्रा पढ़के वाथ ही गया था तूटला पूटला था ही गया था नहीं ने कारणे अंदर पाणी आव तू घर नी अंदर अन्ने मुख्य दीवाल होई येमा तीराड़ पड़ी गई ती पजे आंगणा मा लोबी मा येमा बदा कच्रान धगला लागे ला आता है ये मा तस घराग पर मढ़ी गयो ये सारो ये हो हो तो लेनी साथ है में वादचीत करी परंत उसी क्षण से मन में टिस से उठी एक बार बार मन को व्यक्र बना था विचार आने लगा कि पूस्ते नी गर क्यों बेचा जाए तीन चाय पिटियों से चले आते मिटी के कमरें के स्था मेरे पिता ने यहां इट का पक्का घर बनवाया था कहना चाहिए कि घर के सभी सदस्यों ने स्वयम मजूरी करके घर बनाया था पिता जी इसके लिए अपने बैल गाडी में इटे लाए थे चीनाई के लिए घरा बनाने के लिए घाओं के आमबा तलाब की सांबर जो सुझे आम बातला की चिकनी मिटी स्वयम खोतवर लाये थे मेरी माने सहतीर तक मा घारे के उसले बचड़ाए थे फिर शहर में अपने लड़कों के जब नए मकान बनने लगे तब तक उन्होंने मकान वेतन बोगई सुपई वाईजरों को देखने में मजदोरों को मजदोरों द्वारा मनते देखने में थोड़ा खुश होते हुए माँ पीता जी और अनेक बार गाउं के घर को कैसे स्वय मेलत करके बनेया था उसकी बाते करते हुए भावुख हो जाते थे हैसों के जे के घर वेचवानों नकीतों करियों पर मनमा वारम वार दुख थातों अने विचारा होतों कि या जुन्नू मकान सुका में ची हर आनि के लिटिय तों अपर्ण चार पेडिया रहेली थे और मुट्म के भीता जी नेकोर है सिये होतों आना स 사 होका में यह स्दलां कर ँद लर मेखो करते हैं तगाळा गमेला आपने उपाड़िये ने, जे सिमेडणा घारा डिवा बरी देल उपाड़िये ने, आपने कड्याने देले इंगे, इलत गैना стен माये वा motivating गमिलाई उपाड़ा जे तसले तसले नोर्थाई तगाणा उपाड़ा जे फीर सहर में अपने लड़कोगों कि जे पछी पोताना छोकराओने माटे मकान बनतुतु तो त्यारे देखरेक माटे मानस राख्या था सुपववाजले मानस कि आपने ध्यान न राखे पर कोई व् बनावे जे सुम बनावे जे पछी आपने न पैसा आपी देई ये मन में थोड़ा खूस होते हुए माँ पिता जी अनेक बार घाम के घर को कैसे स्वयम मैनत करके बनाया था उसकी बात करते हुए भावकों जाते के पछी आवबधी वातु आपोताना दिक्राओ शहर माँ इस तरह से ते मकन बनाता है पछी मा अने पिता जी पोते केवरी ते गमा मकन बनाया हुए इन इवातों करी अने गदगध भावक थे जाता इसी में ही हम सभी भाई बांदों का जन्म हुआ था इतना ही नहीं इसी कमरे में हमारे दामपत्य जीवन का आरब हुआ और इसी कम अरद नी अंदर अमारा वदा भाई वेनों जन्म थेया, अने अहीज अमारा लग्न थेया, अने आमारा दांपते झालू थेयूं झालू थिज टोचे, जीवननी अंदर जे काई शारा अने खरा प्रसंग को आव्या, अरद आघर साक्सी च्छे। गर के आंगण में कैसे खिलते थे? एक दिन उस आंगण को पार कर कंधे पर ठैला लटका कर घाँ की पाट साला में पढ़ने गए थे एक दिन उसी आंगन को पार कर परगह पढ़ने गए, एक दिन उसी आंगन को पार कर सहर में जाकर बसे, इसी गर्स के आंगन में हमारी बहनों और भायों के विवा मन्नक बंदे थे, यहीं बीरादरी वालों के साथ जगड़ी और स्नेय मेलन भी हुए थे, है उसमों के जे कि आज न आगना ने पार करी, अन्तार अन्तार अज़ कुण समोच दीवस करा आज आज ना नागना ने पार करी। आज गर ना आंगनानी अंदर अमारा भाईयों ने बहिंडों ना विवा थया अहीं ज अमारा गनाती जनों साथ या मरुष्णियों मिलन था तूं वहाँ पड़ोंसे के साथ आवाज में बोला चाली और जाड़ों में अलाव के पास बैठकर मदूर विश्रम कथाए हुई थी केशे अहीं बदा आरोस पड़ोंसे साथे उची आवाज में करे एक बोल चाल था थी अन्ये जाड़ों अले शीयाड़ों अंदर आपने ता अल्लाव एले तापनी तापनी यह आपने करिये औन्य हाथ आपने गर्म-गर्म सेक लिए तापनी मां बेसी अन्युमें सरसमझानी मीठी मदुर वातो करता इसी आंगर में हमारे परिवाद के कुई सदस्य भेंस बेंस बचरे आदी बांदे जाते हैं थे कि मारा आंगरे नद गाय बेंसों ने वाचडी ने बदा बांदवा मा आता इसी गर के दालान में मेरी दादी और फिर दादा की मृत्यू के समय बोबर से लिप कर उस पर उने सुला कर पूजाए हुई थी और कुछ वर्स पहले मेरी पिता को भी इसी दालान में सुलाया गया था कि आ आंगरानी अंदर आ दालान ने टले क्या पूजाए हुई रोभी कई ने ए आयाता हमारे घर के दोनो और दूसरे घर है कि अमारा घर नी बे बाजू बिजू पर घर छे एक घर हमारे एक दम बिकट है कि साथी का है वह भी बंद है केशे कि अमारा घर नी बे बाजू मकान चे पर एक घर छे एक नजीब नो जे मित्र छे साथी जे एनू चे एक घर सुम चे बंद है मेरा मित्र रोजी रोटी कमाने देश के अनेक स्थालों में घुमने के बाद पत्नी की मृतिव होने पर अब अहुंदाबाद में रहता है उसके बाद के मकान में कासी बुआ रहती थी उनकी मृतिव को वर्सों हो गए वर्सों तक जहां वे रेत धड़ी लेकर रोज सामाई करती उस दालान में अब एक तोंद वाला बारोट सोता दिखाई देता है सामने वाले मकान का मालिक प्राउड अवस्था में परंतु कुमाराई चल बसा उसके बाद किकीरा ने वह मकान ख़िदा उसने आंगंड में फिर जगड़ा करके परोशी हक स्थापित किया एक दिन वह भी घर घिर पड़ा अब नई दिशा में नए दरवाजे के साथ बना है केचे अमारा गार नी विजुबाजु मकान खे त्या रहे चे अमारा नजीक न मीत्र चे सबंदी चे अने एपड़ गर्बन चे एपोते रोजी रोटी कमाव माटे डूर गयो चे अने पत्नीनों मृत्यु थाई गयो एटले है अव्यमदाध मा रहे चे एन सामे एक मारा भूवा कासी भूवा एले कासी फई रहे ता ता एनी पर मृत्यु थाई गयी चे अने वर्षो सुधी ए अहीं सामाई करती एले के ते ओ जएन नता रोजे लोगो जएनो मा सामाई करवानों बगवान याद करवान एपण अहीं अवे एक तोन्द वाला बारोट गिंआ सोता दीखाय सितिता के खाली मार से याखन चे इह फांद वारो आप परी लुआ थाय ज हम एक मिकांची, विपते उपनों बावव sher गिल सा अज OFF लों भावीन Eisen ग्यलों अने कोई की जिने मकान खरी दियों, ये के ओछे पाड़ो सी जगणा रूँचे, अने ए पड़े जगणा करी गाई खोटे-खोटो हक्स, थाप के से मारो होचे, बधार आने जमिन पचावी लेतो, अने ए पड़ी गई अने कोते खरी दियों, सरस्मजानों मकान बढ़ना व् जो, इस तरह सब बदल चुका है, फिर भी लगता है कि हम अपना घर क्यों बेचे, पूराना घर है तो भी है, तो पुस्ते ने, केशे कि आब अदू बदली के उचे, चत्ता है इम थाई छे, कि आप घर के मेचे, जुनू छे तो सूं था यो, पर बाप दादानू छे, वह घर है, चार दिवालों और छक्पर वाला कोई मकान नहीं, एक घर छे, कि जेनी अंदर अमारा लुकुनी आत्मी नत्या छे, अमारू बजपन छे, अमे जेपन का आज घर नी अंदर अमारा जे संस्मरों छे, जे अनुबों छे, ये बदूज, आमारा घर अमारू साक्सी, अमारा घर नी जेम एक सदस्या ची, एक खाली चार दिवालों नो, कि उपर नी छतवारों मकान न थी, कि आपने ना प्रतिस्नेह नो होई, मकान पैसों से खरिदा जा सकता है, बनवाया जा सकता है, पैसे लेकर बेचा जा सकता है, परन्तु घर, गर तो एक भावना है, कि मकान बनाओं होई, तो एक खरिदी लाइए, बनावी सकीए, मेची सकीए, परन्तु घर, घर कोने केवाय, जेनी अंदर, बदा हड़ी मणी ने रेता होई, और आपने घर नी प्रतिये प्रेम होई, जेवीरी ते तमने कोई वस्तु घमती होई, छोकरा होई, और कोई नवा ड्रेस गमतो होई, तो एने बाव प्रियव होई, तो एसो करें साची साची ने राखे, और क्षाटी जाए, तो एक पण इनने याद रेने करें, मन दा आमारो सरवत बाव गमे छे, मन आमारो ड्रेस बाव गमे छे, वालू लागे ने, लेके से कोई प्रोण वस्तो आपने प्रिया होई एने आपने मुख्वी गम्ती नथी ए आपना रदयनी नजीक होई छे भले ने एनर्जी होई तो सुथाई गयों गर की भावना भी अच्छी है वह गर सिर्क पैसे से खरिदा या बनवाया नहीं जा सकता है इसलिए लगने लगा कि बले ही गर पूरा नहीं होता जाए जीरन होता जाए बले ही गिर पड़े पर तो वह बना रहे घर चे ए फरिती बनावा तू नथी लेने वेचवान मन था त दूसरी ओर मन दूसरा तरक करता है कि यह सब भावता है यदी गाव में जानाई नहीं तो वहां गर रखने का क्या आर्थ है कि बीजी बाजो एक मन मा विचारा आवे जे एक भावना था है जे कि आब दी खोटी सूचे खोटो प्रेम छे खोटी लागनी छे कि भई हवे आ अच्छे पैसे मिल रहे हैं इतने पैसे फिक्स डिपोजित में रखे तो भी कि यह नब मकान में चेचे तो सारा पैसा मढ़े थे और यहने फिक्स डिपोजित में पर राखे दे सूँ तो यह पर आपने सारा पैसा उपजे मढ़े अंत में निकाल देने का ही नियरे लिया परन्तु हम सब भाईयों ने एक बार सब परिवार अपने उस घर में कुछ दिन एक साथ रहने के लिए सोचा हमेशा के लिए निकाल देना है तो एक बार उस घर में सब एक साथ रह ले केशे के छले हमें भाईयों नकी करियों के आलो अकर गर काड़िज ना कुझे तो आपने बद्धाय परिवार सहित ये वाँ थोड़ा दिवस रहिए जुनी याद से ये ताजी करिए तो मज़ा आऊ से लेकर पची आपने वेची देए तो बंदो नहीं और फिर लंबे समय के बाद वा बंद गर खुला पचिकटला आएं समय पची ये बंद गर खुल लिए देखते देखते चोटे परिवार जनों से वा सुना गर गुंजने लगा इस सवसर पर एक रगरवासी मित्र को गाउं क इस घर को देखने के लिए साख ले गया था पूराने दिन वापस लोटा थी पीता जी की मुनुद्य के बाद मेरी मा करिब करिब उदास रहती घर के सामाजिक प्रसंगों में भी विशे सरुची नहीं लेती थी वह भी आकर सब के वीच प्रसंग लगी जोता जोता अमारो खुण्जवा लागे और एक वक्त नो गर के उलाके छे उलास परिव लागे ने अवाजा आवे त्यानो एक नगरमीत रहोए ये पडा गर जो आमाटे आवे छे अने अमारा जुना दिय उस्तो यादावी के कि अमारो पिता जी ना मुर्तिव पची बाप पेली वक्त उद संतवा ला गया परन्तु अब घर की प्रतेक दीवार मुझे उल्लाहन ले ले लगी दालान में जहां मैं हमेसा बैठता जहां बैठकर पहली बार कखरा लिखा और जहां बैठकर छुट्टियों में उस शिक्षा के गरंद पड़ता था वहां जाकर बैठा वहां भीज से टेक इतने दिन बाद आये हो और अब हमेसा के लिए लेक्षा के चे कि मने आमारी घर नी जुनी दीवालों सुन लागवा लागे चे बहुत अगरी लागी जहां दुख जहां लागी हो कि बैए जहां हूं बेशतो तो वांच्वा माटे तिया जहने बेठो और जहां संहों थे कलम खड़े हो शिख्यो तो तिया जहने बेठो और जहां रजा पड़ती रजना दिवसो माँ हूं मारा आगण उच शिक्सानों चोपड़ा माज तो तिया जहने बेठो और भीत ने टेको दीदो तो मन्दे जाने के अंदर थी इ भीत मारा रदे ने हलावी गई और पछे तो में पाचरवड़ी जोयूं ने मारे इदीवाल उपर ये हाथ फिरवो और जाने के इदीवाल कई रही होए एक तोय कटला दी उसोपची आओ छो और हमेशने माटे अगर मेचू नाको जो मैं व्यक्र हो गया आंगण में खाट बिचाकर बेट गया अब वहां खाली ना अंगर नहीं थे परन्तु उस और देखते ही मानो वे सब एक साथ रंभाने लगे मैं एकदम खड़ा हो गया सुनी आँखों में भरा हुआ आंगण देखता रहा घर की यहां खप्रेल कितने सारे नोमायों में इसका संगित सुना है यहां के तोरान के बीच मेरी बहने के मंड़ पे बैठी थी और यहीं दादा दादी पिताजी की अर्थियो बंदी थी एसा लगा जैसे मेरा गला रोंद गया हूँ के हूं तो दुखी थाईगियो आंगण आंगणा मा खाटलो पात्रे ने बेठो तो तो त्या खाली-खाली अवाज संब्ला थो तो खाली-ख आंगणों जोगा लागे हूँ के भई अमारू गर पेणा केऊं होतु अन्य तर केऊं लागे छे पशे ने घर छाप रहा हूँ पर शुनू-शुनू संगित चो मासामा लागतू हो यह लागे छे यहां आँ दोरों नीचे बिटो तो मने मारा बैन्न विवा मंड़ यादा अन्य मारा दादा अधा दे पिता जी ने अहीं अर्थी बांदी ती यह बदू यादा भी अन्य मारू बढ़ू बराई आँ गर के अंदर के सभी कमरे बंद जरजित कमरा अधिक मुखर लगा पिषिद दीवार के एक जाली से थोड़ा प्रकास आ रहा था एक समयव कमरा अ सब तो कपका निकल दिया है परन्तु अभी भी कोने में दहीं भी लोने का एक बड़ा मटका और खुटी पर भई तत्रस्त लटकी रही है मैं वहां जन्मा था मेरी संता ने भी अब के जे घर नी अंदर गयो जोयू तो बंद रूमत आए एने कदी दीवालों जर जर थे ग अने पाचर ने दीवाल तो साव नकामी थेगी थी एमा थ्रोक थोक प्रकास आवे छे अने अमे जे आनाज बड़ता था ए माटी नी कोठी पिटारों ए पर त्यां एमनिम पड़े आता अने त्यां जाई है अने बदू काडियों परांतु अमे जे दैं वलोता था ये वलो के वहां से होकर फिल दालन में आता हूं मा अकेली बेठी है सब इधर उदर है के चे के हवे अमें वच्चेना रूम मा गया के जिया में साथे बेसी जमता हता मा एकली बेठी चे अने चारे बाजु जूए छे देखता हूं कि बुधी मा रोल रही है मा को कम दीखाई देता है कब सुनाए देता है चे चे के बुधी मा रोता आता है और इने ओचू संपड़ाई चे और ओचू वेखाई पॉन अब अधिक दिन निकाल सके एसा भी नहीं लगता है मैंने पास जाकर पुछा यह क्या तू रो रही है मा के चे के मने लागतू तू कुमारी मा वजारे पुछ जोर से रो पड़ी यह घर बस इतना ही वह आसू और हिचकी चाई बीच बोल पाई पीता जी के हो सान के समय नहीं रो रही थी उतना मा इस समय रो रही थी धीरे दीर हिचकियां के बीच उसने कहा यह घर मैं जी रही हूं तब तक मत निकालों मैं अब कुछ दिनों क पुछ दिनों मैं मनुदू, फिर तुम लोग जो चाहो, कहें चे कि पजी जोर थी रड़वाल लागी, ने के वाला कि बस तम्हें वह घर ने न निकालों, हवे हीपका बरी बरी ने रड़वाल लागी, ने कहें चे कि पिता जी जारे मर्या, त्यारे नती रही एट्रू अ तेरे वधारे रोवा, लागी हीपका बर्ती बर्ती रोवे चे ने के चे, बई आ गहर चे, जी वुझे जो त्यारे में काडों, नहीं हमें तुम थोड़ाक देशने में मांचू, पाशी तमने जे योगे लागी ये कर जो, काडी नाखनों हो तो ये बले, ने राखो तो य पर्णतु मा तुने ही तो किया कहा था, कि मा देदु बात करे थी, कहा होता, पर्णतु वापस यहां आने के बाद नहीं इसे तुम मत में चो, उसका रोना बंद नहीं हो रहा था, मा को रोता देखकर मुझे दूख तो हुआ, पर्णतु आनन्द विसे सुआ, लगा कि उस का रदय अभी जीवनत है, उसे अभी जगत में जीवन में रुची है, हम तो बैठे थे कि अब तो मा की दिन गिन रही है, पर तो घर के प्रति उसका यहां गहरा राग, के छे, के मा ने रोता जूई और दूख करता आनन्द विसेशती हो, कारण के अनू रदय हजी जीवन छे, एनने हजी जीवानो आनन छे, जीवन का ते स्नेह छे, रुची छे, लेके छे, के अमने तो यह मतों कवे मा, थोड़ा क्रिवस्नीक पढ़ना, हजी मानने जीवन छे, जीव से, अने एनने आग घर प्रतिये, घरो राग, राग यहले प्रेम स्नेह छे, उन्नो प्रेम छे, घर निकालने की बात को लेकर मेरे मन में भी अंदर ही अन्दर प्रत बो तो था, पर तो अब तो एक प्रकार के तीवर कशक उठी, घर को भी सभी समाती को से बेचने का निरा लियाता है, इकरा नामा भी हो चुका, लेकिन उस दिन के पतिक अब तो जैक घर की बात निकालते ही मौन हो जाता था, गर ने मेचवां मा ते मन मान मा दुख थातो तो पर अपरातबाग थातो तो, परन तु आजो एन्य वधारे खाइक ठाएंजी, घर ने मेचवां में ही इमें शहमती रजा तो घर मेचवां निर्ण से निर्णे हैं, यहारे पर घरनी बात निकरती, त्यारे बदा लोको मौन थेई जता, इतने में छोटा भाई मकान खरिदने वाले के साथ आया, घर के अने सदे से भी एक कत्र होकर मा के आसपास बैठ गए थी, मा को समझ नायने का प्रयात्ना करने लगे, हम अधिक सुविदा वाला नया मकान इस गाउं में बनाएगे, इसी गर के पैस्टो से, तुम कहोगी वाईसाई, के शेक एक मकान मारो नानो भाई छे, एक मकान खरिदा वाले साथे लही आवे छे, अने घरना बदा लोको मानी आजू-बाजू बेगा थी गया, अने माने समझावानों प्रयात्ना करे छे, के आपने आनाति पसर समझानों गणी बदी सगरवार उमकान बनावसों, आज गरना पैसादी बस, तो कैस एक उगर आपने बनावसों मानने कहा, मैंने इस घर की सहतिर तक इटक चड़ाई है, तुम्हारे पिता ने कितने उमंगों से बांधा आए, इसलिए मेरे जाने के बा भगवान करे, तुम लोग महल बनवाओ, परनतो यगर तो छोटा भाई समय की नजागत समझ गया, उसने मकान करिदे वाले से कहा, भाई कुछ समय रुख जाओ, यगर देंगे तब तुमको ही देंगे, मैंने देखा कि हम सब की चाती पर से एक पत्थर सा खट गया था, ब प्रिष्ट ग्रह देवता कि प्रसंता का सपर्स सभी को हुवा था, अवे सुखे जे के मा केछे, के में पन आमा घमेला बड़ी बड़ी इंतगारा बड़ी बड़ी नदीदू जे, इंटू चड़ावी जे आना तारा पीताय तो बहुँ खुश सीत्ती नमकान बांदू ज तो तमने हुँ तो एव आशिर वादा पूचू के बगवान करे तमे महल बनाओ पन तो आ घर हमना वेचो नहीं, परले छोटो नानो भाई हातो एम परिष्टी दिने समझी जाये चे, और के ना खरीदवावार, मकान लिवावारों जे व्यक्ति हातो एने के चे, बाई, थ चातीव पर एक मोटो भार अटी गयो लेगे बदायना, पर जे आम भार लागतो तो एह अवे अवे अड़वास अनुपवे छे, जाने उलागे चे, वर्सा थाया परची, जाने कुल्ला आकास मा मानु मुखडू जोई, जरजरिदगर हसी रही हुँ छे, अने अद्रस एवो बदायनों भाव करे, छे, लेविद्यार्थी मित्रो, गर एक खाली इटरसी मेटू मनेलों होतों नथी, एनी अंदर आपणा बदायनों स्नेह, आत्मार एलीजे जोजो तमे, अपर घम्मे या जाइए, पर पोतानगरे आवसो, बलने जुपडू, छेताए पड़, एमाजेटली हासकारों अनन थाजे, एवो आपणे कुईना मेल मात तो नथी, मजावीने धन्यवाद,